छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम डिस्कशन करते हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam के परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। सीधे हम लोग क्वेश्चन पर चलते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, बाबा गुरु घासीदास जी ने किस स्थान पर ज्ञान की प्राप्ति हुई? तो आपको बताना है कि जो सतनाम पंथ के जो प्रवर्तक हैं बाबा गुरु घासीदास जी, उन्हें किस स्थान पर ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो यहाँ पर अलग अलग वृक्षों का नाम दिया हुआ है। तो बाबा गुरु घासीदास जी को तेंदु वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई। देखिएगा, जैसे महात्मा बुद्ध हैं, महावीर स्वामी जी हैं, उनको भी अलग अलग स्थान पर अलग अलग वृक्षों के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई, जो अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो गुरु घासीदास जी को जो गिरौदपुरी है वहाँ पर तेंदु वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इस ये जो तेंदु वृक्ष है ना, दो दो तेंदु वृक्ष थे जिनका नाम रखा गया है औरा धौरा वृक्ष। मतलब कि जो सतनामी हैं इन वृक्षों को औरा धौरा वृक्ष के नाम से जानते हैं। तो ये जो औरा धौरा वृक्ष हैं ये तेंदु वृक्ष हैं, तेंदु के पेड़ हैं। तेंदु जो है एक फल होता है, जंगली फल। तेंदु के पत्ते का संग्रहण किया जाता है ना, तेंदु पत्ता संग्रहण आप लोगों ने सुना होगा, जिसको चार हजार रुपये प्रति मानक बोरा के दर से क्रय किया जाता है, चार हजार रुपये प्रति बोरा के दर से। तो वही वाला तेंदु, ध्यान रखेंगे इस चीज को। तो तेंदु वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, औरा धौरा वृक्ष। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, कोरवा जनजाति में हठ विवाह को किस नाम से जाना जाता है? तो कोरवा जनजाति में हठ विवाह का प्रचलन है, तो इसको किस नाम से जाना जाता है? ढूकू के नाम से जाना जाता है। कोरवा जनजाति में ढूकू के नाम से। वहीं जो पैठुल है ये भी एक प्रकार का हठ विवाह है। हठ विवाह मतलब एक जिद इसको हम बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस स्थान पर लगने वाला मेला तीन वर्ष में एक बार आयोजित होता है? तो ऐसा कौन सा मेला है जो कि तीन वर्ष में एक बार आयोजित होता है? तो देखिएगा, जो राजिम मेला है, रामाराम मेला है, उसके बाद जो कुटीघाट मेला है, ये सब तो लगभग प्रतिवर्ष होते हैं, हर साल होते हैं ये मेले। लेकिन तुम्माण में जो मेला लगता है ना, तुम्माण जो कि कलचुरियों की छत्तीसगढ़ में पहली राजधानी थी, तो यहाँ पर जो मेला लगता है वो तीन वर्ष में एक बार आयोजित होता है। और ये मेला जो है ना लगातार बारह दिन तक चलता है, लगातार बारह दिन बारह रात तक चलने वाला यह मेला है तुम्माण मेला। कहाँ पर है तुम्माण? कोरबा, कोरबा जिले में। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्न में से क्या सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। देख लेते हैं। एक तरफ आभूषण दिया हुआ है, दूसरे तरफ पहना जाने वाला अंग। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, यहाँ से अक्सर परीक्षाओं में क्वेश्चन बनता है। तो देखो, जो ढार है ये कान में पहना जाता है, ठीक है, ये सुमेलित है। आ, उसके बाद जो फल्ली, फल्ली नहीं है, माफी चाहूंगा, ये फुल्ली है, फुल्ली।
तो जो फुल्ली है ये नाक में पहना जाता है, पुत्री गला में पहना जाता है, बिल्कुल सही है। उसके बाद जो हमेल दिया हुआ है ना, ये हाथ में नहीं पहना जाता है, हमेल जो है गला में पहना जाता है। तो ध्यान रखेंगे ये जो द है ये सुमेलित नहीं है, तो यही आपका आंसर होगा, द जो है आपका उत्तर होगा। हमेल कहाँ पहनते हैं? गला में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन छत्तीसगढ़ राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नहीं थे? तो भाई कौन मुख्य न्यायाधीश नहीं थे हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के न्याय उच्च न्यायालय के? तो देखो ए के पटनायक ये तो थे भाई, राजीव गुप्ता ये भी थे, अरूप कुमार गोस्वामी वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ राज्य उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। लेकिन जो शेखर दत्त है ना भाई, ये छत्तीसगढ़ के राज्यपाल थे। शेखर दत्त छत्तीसगढ़ के राज्यपाल थे, ध्यान रखना। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो शेखर दत्त जो कि पहले भारतीय प्रशासनिक सेवा में थे, बाद में रिटायर होने के बाद वो जो है राज्यपाल वगैरह बने। तो शेखर दत्त न्यायाधीश नहीं थे, राज्यपाल थे। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ सहकारी संदेश नामक पत्रिका का प्रकाशन किस विश्वविद्यालय से होता था? छत्तीसगढ़ सहकारी संदेश, ये जो पत्रिका है छत्तीसगढ़ सहकारी संदेश, ये उन्नीस सौ बहत्तर उन्नीस सौ बहत्तर के आसपास प्रकाशित होना शुरू हुआ था। विमल कुमार पाठक द्वारा इसका प्रकाशन किया जाता था। और कहाँ से होता था? तो इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ से यह पत्रिका प्रकाशित होती थी। विमल कुमार पाठक याद रखना, कुछ पुस्तकों में आपको विनय कुमार पाठक भी देखने को मिलेगा, लेकिन विमल कुमार पाठक ही इसका सही आंसर है। और ये खैरागढ़ इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय से प्रकाशित होता था। अगला क्वेश्चन है, भोजली पत्रिका का प्रकाशन होता था। आपको बताना है कि भोजली पत्रिका का प्रकाशन होता था मतलब किस तरह से होता था, क्या ये पाक्षिक था? पाक्षिक मतलब क्या होता है, पंद्रह दिन में एक, पंद्रह दिन। देखो क्या होता है कि जो हिंदी में जो महीने होते हैं ना, जो चैत्र, बैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, कुमार, कार्तिक, ये जो होता है ना हिंदी में महीने, तो जो हिंदी के महीने होते हैं उनमें दो पक्ष होते हैं। कितने पक्ष होते हैं? दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। तो एक पक्ष जो है ना पंद्रह दिन का होता है, एक पक्ष पंद्रह दिन का होता है, तो दो पक्ष तीस दिन का, तो इस तरह से। तो एक पक्ष क्या कहलाता है? पाक्षिक, मतलब कि पंद्रह दिन में प्रकाशित होने वाला पत्रिका, उसको क्या बोलेंगे? पाक्षिक। तो क्या भोजली पत्रिका पाक्षिक थी? ये आपको आंसर बताना। उसके बाद देखिए मासिक, मतलब जो महीने में एक बार प्रकाशित होता हो, त्रैमासिक जो तीन महीने में एक बार प्रकाशित होता हो, होता है ना कई सारे पत्रिकाएं, मैगजीन जो तीन महीने में एक बार प्रकाशित होती है, वार्षिक जो साल में एक बार प्रकाशित होता हो। तो ये जो भोजली पत्रिका है ये त्रैमासिक थी। तो जितनी भी पत्रिकाएं थी ना जो खास खास है वो कब प्रकाशित होती थी ये आपको ध्यान रखना है। जैसे कि छत्तीसगढ़ मित्र जो हमारे छत्तीसगढ़ राज्य से प्रकाशित होने वाली पहली समाचार पत्र आ, माना जाता है, तो वो ना मासिक थी, ध्यान रखना मासिक थी। वहीं महाकौशल करके एक पत्रिका आता था जो पहला साप्ताहिक था, और वही महाकौशल जो है ना आगे चल करके दैनिक हुआ। तो कौन सा दैनिक था, मासिक था, पाक्षिक था, ये चीज भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये जो भोजली पत्रिका है इसका प्रकाशन होता था त्रैमासिक, और इसके प्रकाशक कौन थे? तो विनय कुमार पाठक। कौन थे? विनय विनय कुमार पाठक। इससे पहले जो मैंने बताया ना छत्तीसगढ़ सहकारी संदेश, उसके विमल थे। छत्तीसगढ़ सहकारी संदेश के विमल विमल कुमार पाठक, ये विनय कुमार पाठक। ये बिलासपुर से निकलता था, भोजली बिलासपुर से निकलता था। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, पंचायती राज व्यवस्था को संविधान में स्थान दिया जाना चाहिए, यह किस समिति द्वारा सिफारिश की गई थी? तो देखो पंचायती राज व्यवस्था को लागू करवाने के लिए ना काफी समितियां गठित की गई थी। सबसे पहला बलवंत राय मेहता समिति था, फिर अशोक मेहता समिति, लक्ष्मीमल सिंघवी समिति जिसको एल एम सिंघवी समिति भी बोला जाता है, जीवी के राव समिति, इसके अलावा और भी काफ़ी सारी समितियां थी। तो इन समितियों ने अलग अलग सुझाव दिए, अलग अलग सिफारिशें दी कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। कोई बोलता त्रिस्तरीय होना चाहिए, कोई बोलता चार स्तरीय होना चाहिए, कोई दो स्तरीय होना चाहिए, कोई इस तरह से होना चाहिए। तो अलग अलग सिफारिशें दिया करते थे। तो इस तरह से ना हम लोग का जो पंचायती राज व्यवस्था है विकसित होता गया। तो आपको ये बताना है कि पंचायती राज व्यवस्था को संविधान में स्थान दिया जाना चाहिए, यह किस समिति द्वारा पहली बार सिफारिश की गई थी? तो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा, पूछा जा सकता है पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित प्रश्न पर। तो देखिएगा जो लक्ष्मीमल सिंघवी समिति है ना, लक्ष्मीमल सिंघवी समिति जो कि 1986 में गठित हुई थी, तो इसने बोला कि भाई जो पंचायती राज व्यवस्था है ना उसको संविधान में स्थान दिया जाना चाहिए। तो ध्यान रखना इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से गीत विवाह से संबंधित है? तो भाई विवाह से संबंधित गीत कौन से हैं ये आपको बताना है। तारा गीत, ये तो भाई बस्तर क्षेत्र में छेर छेरा के टाइम पर गाया जाता है। छेर छेरा आने वाला है ना, कब मनाया जाता है छेर छेरा? पौष पूर्णिमा को, ये वाला आएगा ना षटकोण का सब, पौष पूर्णिमा को मनाया जाता है छेरछेरा। तब बस्तर क्षेत्र में जो लड़कियां होती हैं, बालिकाएं होती हैं, वो तारा गीत गाती हैं और लड़के जो हैं वो छेरछेरा गीत गाती हैं। रीलो गीत, ये जो रीलो गीत है ये विवाह गीत है, रीलो गीत विवाह गीत है। लेजा गीत ये बिल्कुल मनोरंजन वाला गीत है, कभी भी गाया जा सकता है। कोटनी गीत ये भी विवाह गीत है, मतलब कि दो और तीन विवाह गीत है। तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा दो और तीन। कहाँ गया, एक, सॉरी सॉरी माफी चाहूंगा, दो और चार, दो और चार ये आपका आंसर होगा, सॉरी दो और चार ना, ये रीलो गीत, कोटनी गीत, दो और चार, मैंने शायद दो और तीन बोला। अगला क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन होगा, निम्न में से किसका संबंध पंडवानी गायन से है? तो किनका संबंध भाई पंडवानी गायन से है? उषाबाई ये भी पंडवानी गायिका है, गोगिया प्रधान भी पंडवानी गायक हैं, रितु वर्मा ये भी हैं, रामजी दीवान ये भी हैं, मतलब कि सभी जो हैं पंडवानी से जुड़े हुए हैं। तो आपका उत्तर हो जाएगा एक दो तीन चार, ये जो है आपका उत्तर होगा एक दो तीन चार। अरे तो ये आपका उत्तर होगा। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।